Hello दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel online GK GS classes में। online GK GS classes जो है आपको टॉपिक्स पे ट्रिक प्रोवाइड कराता है और आज का इस टॉपिक्स है हिंदी व्याकरण से संधि। संधि से पिछले हमने वीडियोस बना दिया है संधि का पार्ट वन, जिसमें हमने स्वर संधि को बहुत ही सरल भाषा में और ट्रिक से समझाने की और याद करवाने की कोशिश की है। तो उसी का आज सेकेंड पार्ट है जिसमें हम व्यंजन संधि को एक्सप्लेन करेंगे और ट्रिक के साथ पढ़ेंगे, जिससे कि आप आसानी से इसको याद कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हमने संधि कल पढ़ा, यानी पिछले पार्ट्स में, कि संधि किसे कहते हैं, संधि के कितने भेद होते हैं। तो उन्हीं भेदों में से दूसरा भेद है व्यंजन संधि। व्यंजन संधि कहते किसको हैं, यानी कि व्यंजन संधि का परिभाषा क्या है। तो व्यंजन वर्ण के साथ व्यंजन या व्यंजन वर्ण के मेल से, व्यंजन वर्ण के साथ स्वर या व्यंजन वर्ण के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे ही व्यंजन संधि कहते हैं। व्यंजन वर्ण एक तरफ रहेगा और दूसरे तरफ स्वर वर्ण रहे या व्यंजन वर्ण रहे और उसके मेल से जो नया शब्द बनेगा उसी को कहेंगे व्यंजन संधि। एक बार और सम-, समझते हैं। व्यंजन वर्ण के साथ स्वर वर्ण, स्वर वर्ण या व्यंजन वर्ण के मेल से जो नया शब्द बनता है उसी को व्यंजन संधि कहते हैं। ठीक है, जैसे कि देखिए यहाँ पे एक है जगत संधि ईस, दो गो है और ये जो है ये व्यंजन वर्ण है क्योंकि इसमें त लगा हुआ है और ये जो है इसमें स्वर है। देखिए ई, ई जो है स्वर है और इन दोनों के मेल से एक नया शब्द बना जगदीश। वैसे ही दिक संधि अंबर, क जो है व्यंजन संधि है और अ जो है, क जो है व्यंजन वर्ण है और अ जो है स्वर वर्ण है और इन दोनों के मेल से एक नया शब्द बना है दिगंबर। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ये दोनों जो है व्यंजन संधि है। ठीक है, यहाँ तक आप समझ गए हैं। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा है कि व्यंजन संधि के भेद कितने होते हैं, तो आइए इसको भी समझते हैं। व्यंजन संधि के भेद, व्यंजन संधि के चार भेद होते हैं। व्यंजन संधि के टोटली चार भेद होते हैं। कौन-कौन, आइए समझ लेते हैं। इनमें याद करने योग्य क्या है कि व्यंजन संधि के कितने भेद होते हैं। तो जब हम व्यंजन लिखेंगे तो चार गो वर्ड से, चार गो अक्षर से मिलकर बना है, व य ज न। तो इसमें भेद कितने होंगे, चार भेद हो गए। यही था ट्रिक।
क्योंकि हम हमेशा जो है ऊपर वाले को नहीं लेते हैं, ऊपर वाले नहीं लेते हैं, ठीक है। अब कौन-कौन से है तो देखिए, अश्चुत्व व्यंजन संधि, अष्टुत्व व्यंजन संधि, जसत्व व्यंजन संधि और परसवर्ण व्यंजन संधि। याद रखिएगा, अष्टुत्व व्यंजन संधि, अश्चुत्व व्यंजन संधि, जसत्व व्यंजन संधि और परसवर्ण व्यंजन संधि, ठीक है। अब कहेंगे कि अश्चुत्व व्यंजन संधि किसे कहते हैं। आइए समझ लीजिए अश्चुत्व व्यंजन संधि किसे कहते हैं। देखिए, जिस व्यंजन संधि में दंती स का तलाव्य स हो जाता है और त वर्ग, त वर्ग कहने का मतलब त थ द ध ध न, उसके स्थान पे च वर्ग हो जाता है, यानी त थ द ध के स्थान पे च छ ज ज हो जाता है, उसे ही कहते हैं अश्चुत्व व्यंजन संधि, उसे ही कहते हैं अश्चुत्व व्यंजन संधि। एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि रामस संधि सेते, रामस हम बताए हैं परिभाषा में कि दंती स का तलाव्य स हो जाता है, उसे देखिए दंती स जो है यहाँ पे तलाव्य स देखिए चेंज हो रहा है, उसे ही कहेंगे अश्चुत्व व्यंजन संधि। और सत संधि चरित्र, त जो है किसमें चेंज हो रहा है, च में। देखिए त जो है च यहाँ पे बन गया है तो सच्चरित्र हो गया। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अश्चुत्व व्यंजन संधि है। अगर याद नहीं हुआ है तो अश्चुत्व हम लोग कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं अश्चुत्व। तो ये यानी ये तलाब्य स और च वर्ग जिसमें रहेगा उसी को कहेंगे तलाब्य स और च वर्ग, यानी च छ ज ज जिसमें रहेगा उसी को कहेंगे क्या, अश्चुत्व व्यंजन संधि। याद हो गया? याद नहीं हुआ तो सिर्फ आप नाम को याद रखिएगा, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आते हैं अष्टुत्व व्यंजन संधि। जिस व्यंजन संधि में दंती स का मूर्धन्य स हो जाता है और त वर्ग के स्थान पे ट वर्ग हो जाता है, उसे ही कहते हैं अष्टुत्व व्यंजन संधि। देखिए अब एग्जाम्पल से समझते हैं। दंती स का किसमें चेंज करना था, इसमें मूर्धन्य स में, तो राम संधि षष्ठ, ये दंती स किसमें चेंज हो रहा है, देखिए मूर्धन्य स में, तो ये जो है अष्टुत्व संधि का उदाहरण है। उसी प्रकार आकृष्ट संधि त, आकृष्ट हो जाएगा, आकृष्ट ट। अब त जो है हम बताए हैं त वर्ग के स्थान पे क्या आएगा, ट वर्ग, यानी त थ द द रहेगा तो ट ठ ड ड हो जाएगा। तो त के स्थान पे क्या लिखे हैं, या ट लिखे हैं, तो ये जो है अष्टुत्व व्यंजन संधि का उदाहरण है। इसी प्रकार नेक्स्ट समझते हैं, जसत्व व्यंजन संधि किसे कहते हैं? अगर अष्टुत्व नहीं समझ में आए तो अष्टुत्व को लिखिएगा हिंदी में। अष्टुत्व यानी कि ये स यानी मूर्धन्य स और ट वर्ग जिसमें रहेगा उसी को कहेंगे अष्टुत्व व्यंजन संधि। समझ में आया? ठीक है। अब आते हैं जसत्व व्यंजन संधि। जिस व्यंजन संधि में क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, यानी अगर सिंपल भाषा में कहें तो स्पर्श व्यंजन वर्ण रहते हैं, तो उसके प्रथम, द्वितीय एवं चतुर्थ वर्ण हो तो केवल तृतीय वर्ण हो जाता है। जैसे कि एक तरफ संधि में एक तरफ प्लस होता है और फिर एक तरफ, अगर इस तरफ क रहे, ख रहे और घ रहे तो इन तीनों के स्थान पे ग लिख सकते हैं। यानी पहला, दूसरा और चौथा रहे तो ये तीनों के स्थान पे तीसरा लिखाएगा। ठीक है, आइए एग्जाम्पल से समझते हैं। दिक् संधि गज क्या है? क जो है पहला है, क वर्ग का पहला अक्षर है, तो क के स्थान पे देखिए ग हो गया है, क के स्थान पे ग, तब क्या बन गया है? दिक् संधि गज, दिग्गज बन गया है। उसी प्रकार अच संधि अंत क्या बन गया है? अजंत। च किसमें चेंज हुआ है? च जो है ज में चेंज हुआ है। एग्जाम्पल से समझिए। और अगर आपको याद नहीं हुआ परिभाषा तो ज और स याद रखेंगे। ज और स, ज जो है तीसरा नंबर है, तीसरा नंबर अक्षर है च छ ज ज का। तो हमेशा जो है चार जब रहे, पहला, दूसरा और चौथा, तो तीसरा नंबर वाला अक्षर वहाँ पे होगा, वो है जसत्व संधि का उदाहरण, जसत्व व्यंजन संधि। उसी प्रकार है परसवर्ण व्यंजन संधि किसे कहते हैं? बहुत ही ये भी आसान है। जिस व्यंजन संधि में पहले आने वाले वर्ण, जिस व्यंजन संधि में पहले आने वाले वर्ण बाद में आने वाले वर्ण के समान हो जाता है उसे ही परसवर्ण व्यंजन संधि कहते हैं। समान कहने का मतलब, जैसे देखिए पहला वर्ण ये है और दूसरा वर्ण ये है, तो पहला जो वर्ण आ रहा है दूसरे वर्ण के समान हो जा रहा है। जैसे त जो है पहला वर्ण में है और ल जो है दूसरे वर्ण में है, तो त और ल मिल, जब त मिल रहा है यानी संधि हो रहा है इन दोनों के बीच, तो त जो है यहाँ पे ल बन जा रहा है, तो इसी को कहेंगे परसवर्ण व्यंजन संधि। परसवर्ण व्यंजन संधि। देखिए तत्संधि लीन, त जो है ल में चेंज हो गया, तल्लीन। ठीक है, तो इस प्रकार हमने व्यंजन संधि का, व्यंजन संधि के बारे में पढ़ा। और आप अब जो है पार्ट थ्री वीडियोस जो आएगा विसर्ग संधि के ऊपर रहेगा। अगर ये वीडियो आपको समझ में आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि जितना ज़्यादा शेयर कीजिएगा उतना हम मोटिवेट होंगे और आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो प्रोवाइड करेंगे। सो गाइस, वीडियो देखने के लिए थैंक यू.